Ant-Man movie box office पर यूँ कहे तो फ्लॉप हो चुकी है। जी हाँ। जब अगर बात हो ही रही है एंटमैन फ़िल्म की, यानी मार्वल स्टूडियोज़ की तो देखो दोस्तों, मार्वल स्टूडियो को इस फ़िल्म से काफ़ी उम्मीदें थी और पर्सनली मुझे भी उम्मीद थी और मैंने इसकी प्रिडिक्शन लगाई थी बॉक्स ऑफिस के कलेक्शन पर, जिसकी मैंने एवरेज लगाई थी पूरे 800 मिलियन डॉलर के आसपास। रीज़न है क्योंकि एंटमैन का फ़र्स्ट पार्ट जो आया था, उस मूवी ने 500 साढ़े पाँच सौ मिलियन डॉलर के आसपास बिजनेस किया था। वही अगर Ant Man the wasp film की अगर बात करें तो उसने साढ़े छः सौ मिलियन डॉलर के आसपास बिजनेस किया था। वही अगर हम Ant Man the Quantumania Wasp film की बात करें, यानी कि एंटमैन थ्री की, तो उस मूवी ने पूरे 400 मिलियन डॉलर के आसपास कलेक्शन किया, जो कि यूँ कहे तो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप तो नहीं कह सकते, लेकिन एक एवरेज कह सकते हैं, जो कि ये मूवी एवरेज साबित हुई है। अब इससे मार्वल स्टूडियो को काफ़ी बहुत झटका लगा है और यहाँ तक कि मार्वल फैंस भी मार्वल स्टूडियो से अभी तक नाराज़ है। रीज़न है क्योंकि उन्होंने जिस तरीके का कंटेंट दिया है वो तो आप लोगों को पता ही होगा, क्योंकि देखो हमने लोकी सीरीज़ के अलावा हमें बाकी सारी जितनी भी टीवी स्पोर्ट्स यानी डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर हमें देखने को मिली है, उसमें कुछ भी दम नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर तो उसमें सिर्फ टट्टी ही दिखती है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। वैसे Ant Man the Wasp and the Quantumania film box office पर एक तरीके से एवरेज साबित हुई है, जबकि मूवी का बजट ही 200 मिलियन डॉलर है और मूवी ने 400 मिलियन डॉलर डॉलर के आसपास कलेक्शन किया है। वैसे ये बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रिपोर्ट देखने के बाद आपकी क्या राय है, आप मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताएं। तो ये थी box office collection report. Video पसंद आई हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, उसी के साथ साथ आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें और बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाना ना भूलें। तो मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।